हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम inorganic chemistry के कुछ क्वेश्चन देखेंगे। तो bscfinalyear का जो चैप्टर सेकंड है inorganic chemistry में फिजिक्स फर्स्ट पेपर, तो inorganic chemistry के कुछ हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये, ये सारे क्वेश्चन कानपुर यूनिवर्सिटी 2018 में पूछे गए हैं। तो अगर आप इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी या फिर प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया यूनिवर्सिटी पी आर एस यू या फिर आगरा यूनिवर्सिटी या फिर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो, ऑल यूपी यूनिवर्सिटी के लिए ये वीडियो है, तो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो बिना टाइम के इन्वेस्ट किए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है C U H two O power four power two plus ion की निम्नलिखित अमीनो से अपक्रिया कराने पर किसमें डेल्टा एस का मान सबसे अधिक होगा, यानी कि एंट्रोपी का मान सबसे ज़्यादा किसमें होगा, ये हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। फोर ऑप्शन है, आप देख सकते हैं option A N H three, option B methyl N H two methyl amine, option C है एम ई थ्री एन और ऑप्शन डी आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा एम ई थ्री एन। तो अमीन अमीनो से क्रिया कराने पर जिसकी डेल्टा एस यानी जो इंट्रोपी है, इंट्रोपी में चेंज सबसे अधिक होगा वो ऑप्शन सी है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू है, एक दी गई संलग्नी द्वारा द्विधनात्मक धनायनों M N two plus ion, F E two plus ion, N I two plus ion और कॉपर टू प्लस आयन के संकुल निर्माण होने पर सबसे अधिक स्थायी संकुल प्राप्त होगा। तो फोर ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, जो सबसे अधिक स्थायी संकुल प्राप्त होगा वो मैंगनीज टू प्लस आयन से होगा। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है और ये क्वेश्चन पूछा गया था कानपुर यूनिवर्सिटी 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, देख लेते हैं, जब P T C L four comma K C L तथा एन एच थ्री के दो मोल से क्रिया कराता है तो उत्पाद क्रमशः P T C L four comma dot two K C L तथा P T C L four dot two N H three होते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? तो फोर ऑप्शन है, इसमें से हमको सिर्फ असत्य कथन छांटना है। तो ऑप्शन ए है दोनों उत्पादों में प्लेटिनियम की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस फोर है। तो अगर आप यहाँ से ऑक्सीकरण अवस्था भी निकालेंगे तो आप यहाँ से निकाल लीजिएगा ऑक्सीकरण अवस्था प्लेटिनियम की प्लस फोर आएगा। आपको पता होगा कैसे ऑक्सीकरण निकालते हैं। जैसे यहाँ पर प्लेटिनियम को निकालना है तो इसको हम एक्स मान लेंगे और यहाँ पर भी प्लस करके क्लोरीन का माइनस आयन होता है तो four multiply by minus one और फिर इसको प्लस करते जाएंगे टू के सी एल, तो इसको लिख सकते हैं हम प्लस वन और माइनस वन। तो आप इसको प्लस टू माइनस टू करेंगे इक्वल टू जीरो। तो आप इसको सॉल्व करेंगे अगर ये इसको, तो यहाँ से प्लेटिनियम हमें एक्स, प्लेटिनियम का ऑक्सीकरण संख्या को एक्स माने हैं तो यहाँ से आप एक्स निकालेंगे तो यहाँ से आ जाएगा प्लस फोर। आप इसको सॉल्व कर देंगे इस इक्वेशन को तो एक्स की वैल्यू प्लस फोर आएगा। इसी तरह आप, आप यहाँ भी निकालेंगे ऑक्सीकरण अवस्था तभी प्लस फोर ही आएगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सत्य है और क्वेश्चन कह रहा है हमको असत्य कथन छांटना है, असत्य कथन, असत्य कथन को हमें ढूंढना है। तो ऑप्शन ए इसका सत्य कथन है। ऑप्शन बी जबकि पहला उत्पाद संचालक है परंतु बाद वाला नहीं, तो ये भी सत्य कथन है। और ऑप्शन सी है केवल platinum P T C L four dot two K C L से ही silver nitrate A G N O three comma silver chloride का निर्माण करता है। और ऑप्शन डी है प्लेटिनियम परमाणु के आसपास दोनों मामलों में अष्टफलकीय ज्यामिति होगी। तो इसका जो असत्य कथन होगा वो ऑप्शन डी होगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर है, किसी संकर का ऊष्मागतिकीय स्थायित्व पता चलता है ऑप्शन ए संक्रियण ऊर्जा से, ऑप्शन बी स्थायित्व नियतांक से, ऑप्शन सी अभिक्रिया वेग से, ऑप्शन डी है इन सभी से। तो इस क्वेश्चन का यानी क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा स्थायित्व नियतांक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संकर का स्थायित्व निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता था? निम्न में से निर्भर नहीं करता है। ऑप्शन ए केंद्रीय धातु आयन के व्यवहार पर, ऑप्शन बी है त्रिविमीय बाधा पर, ऑप्शन सी है चिलेट रिंग की संख्या पर, ऑप्शन डी है संकर के भार पर। तो question number four, question number five का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा संकर के भार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, लाग बीटा का अधिकतम मान किसमें होगा? Option A silver iodide, option B silver chloride, option C silver fluoride fluoride, option D silver bromine. तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन पूछा गया है इलाहाबाद राज्य विश्वविद्यालय और आर एस यू में 2020 और 19 में क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए होगा सिल्वर आयोडाइड। तो देखते हैं next question, question number six है, P T C L four की पावर टू माइनस आयन जब एन एच थ्री तथा उसके बाद N O two minus minus ion से अभिक्रिया करता है तो बनता है। तो फोर ऑप्शन गिवन है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण स्थायित्व नियतांक बीटा थ्री तथा स्टेप वाइज स्थायित्व नियतांक को के वन कामा के टू तथा के थ्री में संबंध है। तो हमसे पूछा गया है K one K two K three और संपूर्ण स्थायित्व नियतांक बीटा थ्री में रिलेशन क्या होगा। तो फोर ऑप्शन गिवन है, इसका जो करेक्ट रिलेशन होगा वो ऑप्शन सी होगा, beta three equal to K one into K two into K three. तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रबल ट्रांस प्रभाव प्रदर्शित करता है? Option A P Y, option B S C N minus ion, option C B B R minus ion और option D chlorine minus ion. तो हमसे पूछा गया है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा S C N minus ion. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वर्गीय समतल संकर यौगिकों में प्रतिस्थापन अपक्रिया की क्रियाविधि है। फोर ऑप्शन गिवन है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एस एन टू। अब ये सारे ही अभिक्रियाएं होती हैं, एस एन वन अपक्रिया, S N two reaction, S S E two reaction, S E one reaction. तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन है, iodine minus ion, chlorine minus ion, N H three तथा ओ एच माइनस आयन में किस लिगैंड का ट्रांस डायरेक्टिंग प्रभाव सबसे कम है? फोर ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है I minus ion, option B N H three, option C O H minus ion, option D C L minus ion. तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, हाइड्रोक्साइड आयन जो है वो सबसे प्रभाव सबसे कम होता है ओ एच माइनस आयन का। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सिल्वर क्लोराइड के लिए लाग बीटा का मान होगा option A zero point three, option B three point two, option C two point three, option D four point five. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा थ्री पॉइंट टू होता है। सिल्वर क्लोराइड के लिए लाग बीटा का मान थ्री पॉइंट टू होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अब देख लेते हैं next question, question number thirteen है, निम्नलिखित लिगेंड्स को उनके ट्रांस दैशिक प्रभाव के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो फोर ऑप्शन गिवन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, और इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। सबसे ज़्यादा सी ओ का, फिर उससे कम एन ओ का, फिर उससे कम ब्रोमीन माइनस आयन का, फिर सबसे कम एच टू ओ का यानी जल का।
अगला क्वेश्चन है, संकर का स्थायित्व निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता है? ऑप्शन ए किलेट वलय की संख्या पर, ऑप्शन बी संकर के भार पर, ऑप्शन सी केंद्रीय धातु आयन के व्यवहार पर, ऑप्शन डी त्रिविमी प्रभाव पर। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा संकर के भार पर। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोक्सिल माइनस आयन की पूर्ण कठोरता की गणना कीजिए। यहाँ पर आई इक्वल टू थर्टीन है, यानी आयोडीन की, आयोडीन में जो दिया गया है परमाणु भार I equal to thirteen point seventeen है और A equal to one point eight three है। और पूछा गया है ओ एच माइनस आयन की पूर्ण कठोरता की गणना कीजिए। तो इसके लिए फोर ऑप्शन गिवन है। ऑप्शन ए है five point six seven, option B है six point five seven, option C है seven point five six, option D है एट पॉइंट फाइव फाइव। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा इसका सिक्स पॉइंट फाइव सेवन। अब देख, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित धातु आयनों में से कौन साइनाइड आयन के साथ सबसे अधिक स्थायी संकुल बनाता है? फोर ऑप्शन इसके लिए भी गिवन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा F E two plus ion. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, सहजीवन टर्म किसने दिया? सहजीवन टर्म किसने दिया? इसलिए फोर ऑप्शन है। ऑप्शन ए जोर्जेंसन, ऑप्शन बी है पियर्सन, ऑप्शन सी है लुइस, ऑप्शन डी है ब्रास्टेन। इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा जोर्जेंसन। तो सहजीवन टर्म किसने दिया था? तो वो जोर्जेंसन ने दिए थे। अगला क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अमोनिया के दो तुल्यांकों की P T C L four power two minus ion के साथ अपक्रिया से बनेगा। फोर ऑप्शन है, इसमें क्या बनेगा ये पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है समपक्ष P T N H three whole twice C L two, तो ये बनेगा अमोनिया के दो तुल्यांकों की P T C L four two minus ion अपक्रिया कराने पर ऑप्शन ए इसका P T N H three power two C L two बनेगा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने कुछ क्वेश्चन डिस्कस किए जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, हमने एक्सप्लेन नहीं किया है लेकिन आपको आंसर बता दिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आप इसके आगे के चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाना चाहते हैं, चैप्टर थ्री चैप्टर फोर के जो भी एग्जाम में पूछे गए थे दो हज़ार बीस तक, तो सारे क्वेश्चन हम आपको करा देंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे जल्द नेक्स्ट वीडियो में।